Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Bharat is India पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे pakistan की मशहूर और हम सबकी चहेती पत्रकार Arzoo kazmi जी, जिनको Bharat में काफी ज्यादा पसंद किया जाता है, आज वो बात करेंगी और अपने विचार बताएंगी, खासकर प्रधानमंत्री Modi जी के बारे में। और दूसरी बड़ी खबर यह है कि जो टाटा ग्रुप है, उनका जो मार्केट है वो pakistan के जीडीपी से भी आगे निकल चुका है। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, इसमें आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और बहुत मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहे। जय हिंद, जय Bharat.
करेंगे हम आज पीएम Modi की। जी हाँ, जो Bharat के प्राइम मिनिस्टर हैं उनकी हम बात करेंगे। और मैं आपको ये बताती चलूं कि कुछ साल पहले तक जो है वो पीएम Modi को pakistan में भी बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया जाता था उनकी पॉलिसीज़ को लेकर, और ये समझ समझा जाता था कि शायद उनकी जो पॉलिसीज़ हैं वो pakistan के लिए अच्छी नहीं है, शायद वो, वो पॉलिसीज़ जो हैं वो इंडियन मुस्लिम्स के लिए अच्छी नहीं है। लेकिन Modi जी के ऊपर गुजरात को लेकर भी तरह तरह के इल्ज़ामात थे जो एक एक करके उन्होंने उसको क्लियर किया। और बल्कि अब ये हो गया है कि pakistan में ना सिर्फ मैं बल्कि बहुत से लोग ऐसे हैं जो कि पीएम Modi की तारीफ करते हैं, उनकी पॉलिसीज़ की तारीफ करते हैं, उनकी काम की तारीफ करते हैं और ये चाहते हैं कि हमारे यहाँ भी पीएम Modi जैसे लीडर हों। अब ये तो एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है यकीनन जो इंडियन प्राइम मिनिस्टर ने हासिल की है कि उनके दुश्मन भी उनकी तारीफ करने लगे, तो आप बस समझ जाइए कि इसका मतलब है कि बहुत ही अच्छा काम किया गया है। हम अगर pakistan की बात करें तो इससे पहले आपने देखा था कि जो हमारे प्राइम मिनिस्टर थे इमरान खान साहब, वो हर अपनी पॉलिटिकल रैली में या हर अपनी बातचीत में जो है Modi जी के बारे में कुछ ना कुछ नेगेटिव बात करते थे। लेकिन जब वो हटाए गए एज अ प्राइम मिनिस्टर और उनकी पॉलिटिकल रैलीज हुई तो उन्होंने कई जगह पे Modi जी की तारीफ की और बताया कि जी पीएम Modi जो हैं वो नॉन करप्ट पॉलिटिशियंस में हैं और उनके ना तो उनकी कोई बाहर प्रॉपर्टी है, ना कोई बाहर उन्होंने अपनी फैमिली को रखा है, और इसी किस्म की बातें इमरान खान ने भी की। लेकिन बात सिर्फ इमरान खान या आम पब्लिक तक नहीं है, हमारे जो पहले आर्मी चीफ रह चुके जनरल कमर जावेद बाजवा साहब, उन्होंने भी India की तारीफ की और कहा कि जी India के साथ कश्मीर इशू को हमें 10-20 साल के लिए साइड पे रख देना चाहिए, उसके बजाय हमें ट्रेड और बाकी चीज़ों के ऊपर Bharat से बात करनी चाहिए। यकीनन ये भी एक तरह से पीएम Modi की ही अचीवमेंट में काउंट किया जाएगा। अगर हम Bharat की तरफ चलें तो Bharat में इलेक्शंस होने वाले हैं और इस साल pakistan के इलेक्शंस का तो पता नहीं कब ये सिलसिला ख़त्म होगा और कब पता लगेगा कि कौन आ रहा है कौन नहीं आ रहा। लेकिन Bharat में अभी से कहा जा रहा है कि बहुत सपोर्टर्स ऐसे हैं जो पीएम Modi को सपोर्ट कर रहे हैं, बहुत वोट ऐसे हैं जो पीएम Modi को वोट पड़ने वाले हैं, और इसीलिए आ, कई लोग जो हैं वो इस बारे में बात भी कर रहे हैं। बहुत से लोग Bharat में भी ऐसे हैं जिन्होंने Modi जी के ऊपर क्रिटिसाइज किया था 2019 में, जब आ, मैं आपको बताती चलूं कि एक उनकी कॉलमिस्ट हैं।
और शोभा दे, मेरे ख्याल है इसी तरीके से उनका नाम प्रोनाउंस किया जाता है। अगर कोई और प्रोनाउंसिएशन है तो आप लोग खुद चेक कर लीजिए, मुझे खैर बता बता के नीचे लाइन मत लगा दिएगा। लेकिन एनीवे इन्होंने भी मोदी जी की बहुत तारीफ की है और मोदी जी के लिए कहा है कि बहुत फैसिनेटिंग मोदी जी की जो पर्सनालिटी है वो है, मोदी जी के काम को इन्होंने बहुत तारीफ की है। मोदी जी की इन्होंने बहुत ज़्यादा ये भी कहा है कि जी मोदी जी की वजह से जो है बहुत प्रोग्रेस हुई है Bharat में और कई तरह की तारीफें उन्होंने की है। 2019 में कहा यह जाता है कि इन्होंने राहुल गांधी को सपोर्ट किया था और खैर 2019 तक तो मैं भी मोदी जी को उल्टा सुल्टा कुछ ना कुछ कहती थी और मुझे लगता था कि शायद आ, मोदी जी बहुत नेगेटिव काम कर रहे हैं या बहुत गलत सोच रहे हैं, लेकिन खैर मैं गलत थी और आ, मैंने अपने आप को फिर करेक्ट किया और मुझे खुशी है कि ये जो कॉलमिस्ट हैं, इंडियन कॉलमिस्ट हैं, इनके बारे में भी आज खबर लगी है कि ये भी 2019 तक जो है वो मोदी जी के लिए क्रिटिसाइज करती थी और अब उन्होंने मोदी जी की ना सिर्फ ये कि तारीफ की है बल्कि कहा है कि बहुत फैसिनेटिंग किस्म की मोदी जी की पर्सनालिटी है और बहुत अच्छा काम मोदी जी कर रहे हैं। लेकिन हम ये भी चाहेंगे कि जब नई गवर्नमेंट आएगी, Bharat की भी आएगी और pakistan की भी, देखें कब आती है, आ, आई जाएगी। कहा यह जा रहा है कि कोई फाइव टू सिक्स डेज और लगेंगे और उसके बाद pakistan में भी कोई ना कोई गवर्नमेंट जो है स्टैब्लिश हो ही जाएगी। वैसे तो इस वक्त आप सब जानते हैं कि पीटीआई भी अपोजिशन में बैठने को कह रही है, पीएमएलएन भी अपोजिशन में जा रही है और साथ साथ पीपल्स पार्टी का भी कोई मूड नहीं है गवर्नमेंट बनाने का। अब एक आखिरी हल यही रह गया है कि भाई लोग जो है वो कान के नीचे दो देंगे और कहेंगे जी गवर्नमेंट बना लो, तो जिसके कान के नीचे दो पड़ेंगे वो आके प्राइम मिनिस्टरशिप संभाल लेगा। लेकिन India में भी इलेक्शन होने जा रहे हैं, लेकिन इंडियन इलेक्शंस वैसे नहीं होते जैसे हमारे यहाँ होते हैं कि पहले से पता है कौन आ रहा है कौन नहीं आ रहा है, या ये कि वोटर्स के बजाय या पब्लिक के बजाय कोई और कोई इदारा या कोई किस्म का कहना चाहिए कि एस्टेब्लिशमेंट या कोई लाता हो, Bharat में ऐसा नहीं होता। यकीनन Bharat के इलेक्शंस जो हैं वो काफ़ी कहना चाहिए फ्री और फेयर होते हैं और इसीलिए इस वक्त जो सब लोग बात कर रहे हैं उनको लग यही रहा है कि इस वक्त मोदी जी की सपोर्ट बहुत ज़्यादा है और मोदी जी ही जो है वो आ, India में गवर्नमेंट नेक्स्ट गवर्नमेंट बनाने जा रहे हैं। उसके बाद देखते हैं जी Bharat और pakistan के टर्म्स कैसे रहते हैं, बातचीत होती है या नहीं होती। हमें तो खैर बहुत उम्मीद थी कि नवाज शरीफ साहब आ जाएंगे, तो क्योंकि उनके पीएम मोदी के साथ टर्म्स अच्छे हैं, बातचीत अच्छी है, तो हो सकता है कि मोदी जी जो हैं वो pakistan से बातचीत करने को तैयार हो जाएं और pakistan और India दोनों मिलकर जो पहले जो कुछ होता रहा उसके बारे में बात करें और ये कोशिश करें कि दोबारा से वो मिस्टेक्स रिपीट ना हो pakistan की तरफ से और pakistan के लिए ट्रेड ओपन हो। इसलिए कि यहाँ पर जो लोग हैं, आ, मैं आम पब्लिक की बात कर रही हूँ, आम पब्लिक बहुत परेशान है। लीडर्स वीडर्स को तो आप जानते हैं कि उनके पास पैसा बहुत है, उन्हें किसी बात की टेंशन नहीं होती, उनके पास पैसा भी बहुत है। बहुत से ऐसे जो डुअल नेशनल हैं और उनके पास दो दो जगह के पासपोर्ट्स हैं, पैसा बहुत है, वो जब चाहें जहां चाहें जा सकते हैं, जब चाहें जिस वक्त चाहें घर में बहुत सारा खाने पीने का सामान और कुछ भी ले सकते हैं। लेकिन आम पब्लिक की वो हालत नहीं है। आम पब्लिक बहुत ज़्यादा परेशान है और कई जगह पर तो ये तक हो रहा है कि लोग जो है वो सुसाइड तक कर रहे हैं, एक दूसरे को खुदकुशियां करने तक की नौबत आने लगी है लोगों की। लेकिन जो कुछ आपको हमारे टीवी चैनल्स पे दिखाई देता है या जो कुछ आपको सोशल मीडिया तो खैर कुछ हद तक बता देता है, लेकिन फिर भी जो हाल है यहाँ लोगों का, अगर आप बाहर कहीं निकल जाएं, मार्केट चले जाएं या वैसे ही रोड पे निकलें आप, तो आपको इतने ज़्यादा लोग मिलते हैं भीख मांगते हुए कि जिसकी कोई हद नहीं। जो पहले ऐसा नहीं था, यानी अगर एक शॉप मार्केट में जैसे शॉप्स होती हैं, एक शॉप से आप निकले और बीच में दो शॉप्स छोड़ के आप सोचें कि यार ये चौथी पांचवी शॉप जो है इस पे जाकर आपको कुछ देखना है या लेना है, तो उसके बीच में आपको पांच से छह लोग ऐसे ज़रूर मिल जाते हैं जो आपसे पैसा मांग रहे होते हैं, आपसे कह रहे होते हैं राशन दिला दो या आपसे मेडिकल हेल्प मांग रहे होते हैं। हर एजुकेशन हेल्प कोई नहीं मांगता। कोई मुझे ऐसा नहीं देखा जिसने ये कहा हो कि जी मेरे स्कूल की फीस दे दें या मेरे कॉलेज की फीस दे दें या मेरे ट्यूशन की फीस दे दें या मुझे कोई बुक लेके दे दें या मुझे पढ़ाई लिखाई में कोई मदद कर दें। ये भी एक अजीब ही चक्कर है कि जो कोई भी आता है वो या तो कहता है जी हमें राशन दे दें, हमें रोटियां दिलवा दें, हमें नान दिलवा दें, हमें सालन दिलवा दें या या हमें आ, कुछ ना कुछ घर के सामान की बात करते हैं, लेकिन मुझे बुक्स मांगते हुए या एजुकेशन के लिए फंड मांगते हुए कोई दिखाई नहीं दिया। खैर मगर ये ज़रूर है कि लोगों की हालत बद से बदतर होती चली जा रही है। लोग बहुत परेशान है, लोग यूटिलिटी बिल्स जमा नहीं करवा पा रहे और लोगों के साथ ये भी प्रॉब्लम चल रही है कि आखिर वो किस तरीके से अपने घर को पूरा महीना चला पाएं, क्योंकि जाहिर है गैस का बिल भी बढ़ चुका है, इलेक्ट्रिसिटी के बिल्स भी बढ़ा दिए गए हैं, पेट्रोल प्राइस भी बढ़ चुकी है और वैसे ये हर टू वीक्स के बाद जो है ये सारे प्राइसेस बार बार बढ़ाए जा रहे हैं। यकीनन आईएमएफ की तरफ से जो है वो प्रेशर होगा pakistan के ऊपर, हम मानते हैं, लेकिन बात सारी ये कि pakistan में जो पॉलिसी मेकर्स बैठे हैं, pakistan में जो पॉलिटिशियंस और दूसरे लोग बैठे मुल्क को चलाने के दावे करते हैं, वो ना तो काम करने की कोशिश कर रहे हैं, ना ही वो ये कोशिश कर रहे हैं कि pakistan किसी के साथ ट्रेड करे या pakistan में कोई चीज़ बनाई जाए जिससे कुछ फ़ायदा हो सके। यकीनन ये चीज़ें pakistan के लिए बहुत नुकसान दे रही हैं और हमें यही लगता है कि कहीं ना कहीं जाकर अब वो टाइम आ गया है कि अब pakistan को आईएमएफ ने भी कह दिया है और आगे से भी कोई शायद ही कहीं से कोई पैसा इनको मिल सके। आईएमएफ का भी यही कहना है कि जी आप अपने यहाँ इलेक्शन जो हुए हैं उसका रिजल्ट जो है वो वो जल्दी आप अनाउंस करें, गवर्नमेंट बनेगी तो आईएमएफ के नेक्स्ट प्रोग्राम में जा सकेंगे, अदरवाइज pakistan का नाम शामिल नहीं किया जाएगा।
आईएमएफ के अगले जो नेक्स्ट जो प्रोग्राम आ रहा है उसके अंदर pakistan का नाम आना जो है बहुत मुश्किल हो गया। और ये सुनकर यकीनन हमारे सारे पॉलिटिशियंस जो हैं उनके हाथ के तोते वोते सब। बात करेंगे सबसे पहले हिंदुस्तान pakistan की। आप कहेंगे जी हिंदुस्तान pakistan की आखिर हम क्या बात करने लगे, ना तो दोनों में कोई कुचिकू चल रहा है और ना ही कोई छत्तीस का आंकड़ा चल रहा है। सब लोग अपने अपने काम में लगे हैं। हम इलेक्शन के बाद हमें यही समझ नहीं आ रही कि आखिर प्राइम मिनिस्टर बनेगा तो कौन बनेगा, और कोई तैयार नहीं है प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए। मैंने आपसे पहले भी कहा था कि लगता है सारे देश का बोझ मेरे ही कंधों पर आ गया है और मुझे ही कुछ करना पड़ेगा। लेकिन जी वो तो अलग बात है कि प्राइम मिनिस्टर कौन बनेगा कौन नहीं बनेगा, लेकिन ये जरूर है कि प्राइम मिनिस्टर के लिए जी चेयर ये रख दी गई है और कहा गया है कि जिसको बैठना है वो इस चेयर पे बैठ जाए, और इस चेयर पे बैठने के बाद क्या होगा ये तो आप सब समझ ही सकते हैं। तो इसलिए अभी फिलहाल कोई तैयार नहीं हो रहा। लेकिन खैर हम बात कर रहे थे हिंदुस्तान pakistan की। जी हाँ, हिंदुस्तान की एक कंपनी टाटा, जी हाँ सभी जानते हैं टाटा कंपनी को, और सबका ये भी कहना है हमारे यहाँ कोई थोड़ा सा भी नवाबी दिखाने लगता है ना, जब थोड़े ज्यादा कुछ शॉपिंग कर ली या कुछ ज्यादा कोई बड़ी चीज लेने को कह दिया तो लोग कहते हैं कि भाई तुम टाटा या बाटा की औलाद नहीं हो। जी हाँ, ये pakistan में बहुत आम कहा जाता है। तो बिल्कुल मैं आपको ये बता दूं कि जी टाटा कंपनी जो Bharat की है, जी हाँ, उनके उनके पास आप कह लीजिए कि जो उनकी अचीवमेंट है या जो आ, उनकी जो वैल्यू है वो pakistan की जीडीपी से भी कहीं ज्यादा है। यानी कि कमाल हो गया, यानी कि हद ही हो गई, यानी कि ये क्या बात हुई भाई। लेकिन बहरहाल ऐसा हुआ है और यकीनन pakistan में जो लोग इकोनॉमी पे काम करते हैं, वैसे तो कोई नहीं करता, लेकिन फिर भी सुना है कि कुछ लोग करते हैं, वो यकीनन इस बात की खोज में लगे होंगे कि आखिर टाटा कंपनी के पास वो कौन सा जादू का चिराग या जादू की छड़ी आ गई जिससे उन्होंने इतना कुछ किया। उसके लिए यकीनन बहुत मेहनत की होगी, बहुत प्लानिंग की होगी, बहुत अच्छे तरीके से इकोनॉमी को लेके चले होंगे तभी अचीवमेंट आई है। लेकिन बहरहाल pakistan में ये खबर जो है वो पूरे में हर तरफ बात की जा रही है, फैल चुकी है और लोग बार बार एक दूसरे को ना सिर्फ बता रहे हैं बल्कि मीडिया तक में ये बात डिस्कस की जा रही है कि Bharat की टाटा कंपनी की वैल्यू जो है वो pakistan की पूरी कंट्री की जीडीपी से भी ज्यादा है। और यकीनन इसके बाद कुछ लोगों को तो शर्मिंदा हो जाना चाहिए कि हमने pakistan का क्या हाल कर दिया है, हमने pakistan की इकोनॉमी का क्या हाल कर दिया है। और कुछ ना कुछ सीखना चाहिए Bharat से भी और इस तरह की जो Bharat की कंपनीज हैं उनसे भी। लेकिन फिलहाल तो Bharat वाले भी हमारा मजाक उड़ा रहे हैं और हम तो खैर उड़ाते ही रहते हैं, तो इसलिए कोई खास बात नहीं है, हम भी हंस रहे हैं अपने ऊपर। और Bharat के कई हमारे दोस्त जो हैं, मैंने देखा कि वो ट्विटर के ऊपर वो हमारे।